papa ji aapni beti ka kha nhi manenge aap? नीता की शादी के कुछ दिन बाद ससुर अजय जी बोले, नीता बेटा, हमारी बहुत इच्छा थी कि हमारे घर एक बेटी भी हो, लेकिन हमारी ख्वाहिश पूरी नहीं हो सकी। दोनों ही बेटे हैं। हम चाहते हैं तुम हमारी बहू के साथ साथ हमारी बेटी भी बनकर रहो। नीता तो बात सुनते ही बहुत खुशी से झूम उठी। उसकी आँखों में प्रसन्नता से नमी भर आई और बोली, पापा जी, मैं आपसे कह नहीं सकती, आपने मेरे दिल की बात कह दी। मैं तो स्वयं इस घर की बेटी बनना चाहती हूँ। अजय जी और सासू माँ कौशल्या जी के चेहरे पर मुस्कान तथा राहत के भाव तैर आए। बहुत जल्द ही नीता ससुराल के माहौल में रच बस गई। घर की जिम्मेदारियों को बखूबी निभाने लगी। सास ससुर उससे बहुत संतुष्ट और खुश रहते थे। उसे एक बेटी की तरह प्रेम करते, किसी तरह का कोई पाबंद रोक टोक उस पर नहीं लगाते थे। समय बीतता गया। अब तो नीता दो प्यारे बच्चों की माँ बन गई थी। बेटा पांचवी क्लास में आ गया था और बेटी तीसरी में। उस दिन शनिवार था। अक्सर छुट्टी के दिनों दोनों बच्चे दादा दादी के पास रात के वक्त कहानियाँ सुनने आते और कई बार उनके पास ही सो जाते। उस दिन भी दोनों उन्हीं के पास सो गए। सवेरे रविवार था और अक्सर सभी देर से उठते थे। सवेरे अजय जी की नींद खुली तो देखा अभी तक पत्नी नहीं उठी थी। उन्होंने आवाज़ लगाई, कौशल्या, सात बज गए हैं, उठो, चाय की तलब हो रही है। कोई उत्तर ना पाकर उन्होंने उठकर कौशल्या को हिलाया तो उसकी गर्दन एक तरफ लुढ़क गई। उनके मुँह से चीख निकल गई। वे बेटे बहू के कमरे की ओर दौड़ते हुए पहुँचे और उन्हें आवाज़ लगाई। डॉक्टर को बुलाया तो उन्होंने बताया कि सोते हुए ही कौशल्या जी को ज़बरदस्त दिल का दौरा पड़ा है और उनकी मौत हो चुकी है। कौशल्या जी की असमय मौत से पूरा परिवार दहल गया। सभी सदमे में डूबे हुए थे। एक दूसरे को दिलासा कौन दिलाता।
बेटे बहू बच्चे सभी एकदम उदास बने रहते। प्रकृति का नियम है, समय ही सारे घाव भरता है। कौशल्या जी के जाने से सबसे अधिक आघात लगा अजय जी को। उनके हंसती खेलती खुशहाल जिंदगी में जैसे अचानक बहुत बड़ा अवरोध आ गया था। पत्नी के बिना जीवन में बहुत बड़ा खालीपन आ गया था। समझ नहीं आता था कि वे किस प्रकार अपना समय काटें। बच्चे अपनी पढ़ाई में व्यस्त, बेटे बहू अपने काम में और वे समझ नहीं पाते क्या करें। अधिकतर सोचने और तनाव में रहने के कारण कुछ समय बाद ही उन्हें शुगर की बीमारी ने जकड़ लिया और फिर ब्लड प्रेशर के भी शिकार हो गए। अब नीता उनके खान पान पर अधिक ध्यान देने लगी। बहुत समझाती रहती कि वे अपने आप को व्यस्त रखें, अपने दोस्तों के साथ बैठें, गप्पे शप्पे करें, घर से बाहर शाम को पार्क में घूमने फिरने बहल जाएगा। वे करते भी थे, लेकिन उसके बाद भी सहज नहीं हो पा रहे थे। पत्नी का विछोड़ उन्हें परेशान कर रहा था। इसी तनाव के चलते एक दिन उनका ब्लड प्रेशर बहुत बढ़ गया और उन्हें पैरालाइज का अटैक आ गया। तुरंत उन्हें अस्पताल ले जाया गया। लगभग पंद्रह दिन इंजेक्शन दवाइयों के इलाज से उनकी हालत में सुधार होने लगा और उन्हें छुट्टी देते हुए कहा गया कि उन्हें लंबे समय तक फिजियोथेरेपी करवानी पड़ेगी, तब ही वे नॉर्मल हो पाएंगे। अब अजय जी को संभालने की पूरी जिम्मेदारी नीता पर आ गई। उन्हें समय पर खाना, दूध, चाय, दवा देना, जूस, फल, सूप आदि बनाकर देना, इन सब में काफ़ी वक्त बीत जाता। फिर फिजियोथेरेपिस्ट आ जाता और उनकी घंटे भर की एक्सरसाइज के दौरान वे भी बीच बीच में आकर देखती रहती कि वे ठीक तरह से कर रहे हैं या नहीं। पत्नी के विछोड़ और अब बीमारी से परेशान स्वयं को लाचार मानते हुए अजय जी अब कुछ चिड़चिड़े भी होने लगे।
महीने भर से बिस्तर से भी लगे हुए थे। कभी गुस्से में कहते, मुझे नहीं खाना है ऐसा बेस्वाद खाना। कभी खाने में कुछ मीठा मांगते और नीता मना कर देती तो चिढ़ जाते और कहते, हाँ अब मैं तो एक नकारा इंसान हूँ ना, मेरी कौन सुनेगा, मेरी कौन फिक्र करेगा। एक केयरटेकर भी रखा हुआ था जो उन्हें संभालने में मदद करता था। कभी कभी गुस्से में कह उठते, मैं तुम पर मुसीबत बना हुआ हूँ, पता नहीं कब मुझे छुटकारा मिलेगा ऐसी ज़िंदगी से। एक अपाहिज जैसी ज़िंदगी जीना मैं नहीं चाहता। तब नीता, आप क्यों परेशान हो रहे हैं और अपने आप को क्यों मजबूर और लाचार समझते हैं? आपकी सेवा करना हमारा फ़र्ज़ है, हमें कोई तकलीफ़ नहीं है और ना आप किसी पर भार हैं। आपने मुझे अपनी बेटी बनाया है ना, तो बेटी का कहा नहीं मानेंगे? अजय जी नीता का मुँह देखने लगे तो वे बोली, आज के बाद आप ऐसा नहीं कहेंगे। आप सकारात्मक सोच रखिए, बहुत जल्द आप ठीक हो जाएँगे, फिर पहले की तरह हम सब मिलकर रहेंगे। जीवन में सुख दुख तो आते ही रहते हैं, उतार चढ़ाव ऊपर नीचे होता रहता है, लेकिन इसका अर्थ ये तो नहीं कि हम हार मान जाएँ। कोई भी परेशानी या समस्या ऐसी नहीं होती जिसका हल ना हो। हाँ, कुछ वक्त ज़रूर लग जाता है, लेकिन समाधान तो निश्चित ही आता है। आप हिम्मत बनाए रखिए, सहयोग दीजिए और खुश रहिए, फिर देखिए कितनी जल्दी नॉर्मल हो जाएँगे। यूट्यूब में से कुछ मोटिवेशनल स्पीच लगाकर वे अजय जी के बेड के पास रख देती। कभी कुछ हास्य मनोरंजक कार्यक्रम लगा देती, कभी भजन या आध्यात्मिक गीत लगा देती। वे सुनते रहते। कुछ समय बाद ही इन सब का असर दिखाई देने लगा और अजय जी की सेहत में अच्छा सुधार होने लगा। उनका आत्मविश्वास और जीने के प्रति चाह नज़र आने लगे थे। तीन महीनों के बाद अजय जी वाकई ही सहायता से चलने लगे।
उस दिन घर में सभी बहुत प्रसन्न थे। नीता के पति सतीश बोले, नीता, पापा को फिर से दोबारा नई जिंदगी देने में तुम्हारा बहुत बड़ा योगदान है। तुम्हारा बहुत शुक्रिया। उनकी आंखें भर आई थीं। नीता ने उनके दोनों हाथों को अपने हाथों में लेकर कहा, शुक्रिया की कोई बात नहीं, ये तो मेरा फर्ज था। मैं बहुत खुश हूँ कि मैं अपनी जिम्मेदारी सही तरीके से निभा पाई। पापा की बेटी बनी हूँ तो व्यवहार भी बेटी जैसा ही होना चाहिए ना। अजय जी की आंखों में भी नीता के प्रति कृतज्ञता के भाव थे और वे बोले, नीता बेटी, सचमुच तुमने बहू के साथ साथ बेटी का कर्तव्य भी निभाया। आज मैं बहुत खुश हूँ। तुम्हारे दिन रात की सेवा का ही नतीजा है जो आज मैं अपने पैरों पर फिर से खड़ा हो गया हूँ। नीता ने आगे बढ़कर उनके चरण स्पर्श कर लिए और उन्होंने उसके सर पर हाथ फेर कर ढेरों आशीर्वाद की झड़ी लगा दी। आशा करती हूँ आप सभी लोगों को हमारी ये कहानी पसंद आई होगी। आप लोगों की इस कहानी को लेकर क्या राय है, हमें नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर बता। हमारे चैनल Wani Voice को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें।